आ आ वन, अब ये तो नहीं अपेक्षा, और क्यों सुनेगा तुमको सामने वाला, क्यों सुनेगा? स्टेप्स है, ए ए ए ए ये था, फिर बाद में ए ये था, बाद में अरे आज प्रेजेंटेशन, एस्थेटिक सेंस सब डाल के उसके लिए ताल के ऊपर अभ्यास होना जरूरी है। मित्रों नमस्कार, मैं Sanjay Patki, स्वर स्वामी एक और स्वर स्वामी दो ऑफिशियल, इन दोनों चैनलों के माध्यम से आपके समक्ष फिर एक बार हाजिर रहा हूँ। बहुत से लोग एग्जाम के माध्यम से संगीत को देखते हैं कि संगीत से हमको कुछ मिलने वाला है, ऐसा है तो जॉब मिलने वाला है। गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, लेकिन एक आर्टिस्ट होने के लिए एग्जाम देना जरूरी है क्या, ये आप सोचिए पहले। एक आर्टिस्ट बनने के लिए आपको एग्जाम देना जरूरी है क्या, या फिर साधना करना जरूरी है प्रॉपर वे में किसी गुरु के पास जाके, जवाब आपके पास में। लेकिन अगर जॉब करना है, सर्टिफिकेशन उसका जरूरी होना है, इसलिए आपको एग्जाम देना जरूरी है। उससे रागों की जानकारी होती है, रागों को पेश करने की मतलब तरीका नहीं आता, स्टाइल नहीं आती। अब जब रागों को पेश करना, जैसे कैसा होता है कि एग्जाम मतलब क्या कि यहां से निकले तो Delhi जाते वक्त भी आगरा लगा, इटारसी लगा, मथुरा लगा, ग्वालियर लगा, ये सब स्टेशन लगते गए। आप स्टेशन पे रुकते भी हो तो वैसे एक एक राग को आप खाली ऐसे देखते हो, आगे निकल जाते हो, देखते हैं अच्छा यहाँ पे समोसे भी मिलते हैं, अच्छा ये भी मिलते हैं, वो भी मिलते हैं, अच्छा सब कुछ। तो ऐसे वो चीज देखते देखते आप, इसका मतलब आपने ग्वालियर घूमे क्या, इसका मतलब आपने आगरा घूमे क्या? नहीं। किसी एक राग की रियाज, ये भी पुराने जमाने में देखा होगा आपने कि एक राग एक साल तक चला, छह महीने तक चला। एक राग को लेके उसके गली गली से गुजरना, हर चीज हर तरीके से उसको अप्लाई करना। जैसे एक गांव में रुक के गली गली मालूम होना, उसका मतलब वो गांव की चप्पा चप्पा आप जानते हो। वैसे एक राग का चप्पा चप्पा आप जानते हो। वैसे भी ग्राम बोला ही है ना, ग्राम मतलब एक देहाती होता है। तो रागों को एक ग्राम माना गया था, एक देहात माना गया था, उसके अंदर आपको घूमना है तो वो रागों का आपको नॉलेज है। आज क्या होता है कि एग्जाम ओरिएंटेड गाना सीखने के बाद में सीखने के लिए रहता है सिलेबस में दस राग, छह छह महीने का सेमेस्टर सिस्टम शुरू हो गया, दस महीना दस राग इधर, छह महीने दस राग, बीस राग एक साल में। और जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हो बी एम ए की तरफ तो राग भी बढ़ते जाते हैं, नहीं क्योंकि तुम्हारी कैपेसिटी बढ़ गई, ऐसा वो मानते हैं। हालांकि वैसा कुछ नहीं रहता सत्यता।
दस रागों में से शिक्षक आपको छह सात राग करवाता है, किसी का ध्रुपद धमार ये वो, पूछने वाला उसमें से दो पूछता है और आधा सुनता है, क्योंकि उसको दूसरा स्टूडेंट जाना पड़ता है। मुझे बताइए, आपने जो मेहनत की हुई है वो उसने पूछा ही नहीं आपको, आपने भी दो तीन ही किए थे, उसमें से उसने तीसरा ही पूछ लिया, आपको वो आया नहीं, चलो ठीक है जो है वो बोलो, आपने बोल भी दिया, उसने आधा ही सुना, आधा ध्यान उसका वो हिसाब भरने में था। एग्जाम के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलती है, लेकिन गायकी सीखते वक्त ये चीज वहां पे मायने नहीं रखती है। एग्जाम है नहीं तो बोले चले जा रहे हैं, तो कहां तक चलना है, जब तक नहीं आता तब तक चलना है। तो ख्याल सीखने बैठे, ए री ई ई ई ई आ ज भ ई ल वा सु उ ख अ वा आ आ आ मो ओ ओ ओ रे ए ए ए म अ न अ की ई ई ई सु उ न अ सु उ न अ जी ई या आ की ई ई ई बा आ आ आ ते ए ए ए ए ए ए ए री ई ई ई आ आ। अब ये क्या है? ये पहले परीक्षा में या पहले बेसिक सीखने के लिए ख्याल ठीक है, पर यही सिस्टम आपकी जो पहले परीक्षा में आपके जो संस्कार हुए हैं वही संस्कार अंतिम परीक्षा में अपना असर छोड़ के जाते हैं। आ आ वन, अब ये तो नहीं अपेक्षा, और क्यों सुनेगा तुमको सामने वाला, क्यों सुनेगा? परीक्षक भी नहीं सुनेगा, प्रेक्षक भी नहीं सुनेगा। आप पूरी बारह मात्रे हो ई ई ई ई ओ ओ ओ ये करते गाते रहते हो। भातखंडे साहब ने वो चीज आपको बांध कर दिया है ताकि आप गलत ना हो। तीन चक्के की गाड़ी बनाया आपकी, चार चक्के की, वो चीज आप बैलेंस ना जाए करके उन्होंने सेट करके दिया है, उन्होंने प्रॉपर वे में किया है। क्योंकि जैसा जैसा बड़ा बच्चा होता है वैसे वैसे वो वैसा घुटने पे चलता है, तो फिर बड़ा होने के बाद में भी घुटने पे नहीं चलता। अपेक्षित यह है कि उसके अंदर बढ़ोतरी हो, अपग्रेडेशन हो। तो अगर बच्चा बचपन में ऐसा चलता है तो बड़ेपन में भी ऐसा चलेगा, तो कैसा सोचो तो तुम सोच के तो देखो। तो वो जो आप पहले बेसिक ख्याल सीखते हो, वो ख्याल एक मात्रा के चार पार्ट आपको पहले सिखाए जाते हैं, वो आपको गिनते आना चाहिए, उसका बीट आपके ब्रेन में तैयार होना चाहिए करके वो ए एटलीस्ट ऐसा तो भी बोलो ए रे, तो ए रे आ जा भगेलवा सुख वा मोरे मन की सुन सुन जिया की बातें ए ए रे आ। तो कुछ ये मध्यमा तक आ गए, मतलब बेसिक से शुरू हुए थे, वो रांगना चालू था, अब उसके बाद में चलना शुरू हो गया। उसके बाद में ये करते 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 बारह मात्राओं में, अब ये राज की बात बोल रहा हूं, बारह मात्राओं को आप गा तो है, मतलब गा तो रहे हो, पर शब्द क्या है, और जहां पे अवग्रह दिए है वहां पे ब्रेक कीजिए। अरे आज स्टॉप, क्योंकि भावना का प्रकटीकरण करना है, ब्रेक जरूरी है। बैलबा सुखवा मोरे मन की सुन सुन जिया की बातें रे ए आ भइल। स्टेप्स है, ए ए ए ए ये था, फिर बाद में ए ये था, बाद में अरे आज भैलवा सुख। प्रेजेंटेशन, एस्थेटिक सेंस सब डाल के, उसके लिए ताल के ऊपर अभ्यास होना जरूरी है। पहले दौरान ताल पे अभ्यास नहीं था, इसलिए पहले जो ख्याल सीखिए इसको ए ए ए ए में ये ठीक है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। लेकिन जैसे जैसे आप एग्जाम आगे आगे जाते हो, जैसे बड़े होते हैं, तो आपसे ये अपेक्षित नहीं है ताकि वो अपेक्षित है। आप क्या करते हो, इसी को अस्सी परसेंट इंपैक्ट आपके दिमाग में रहता है और उसी तरीके से वो पिया मोरे आना तदे स ग ए ल वा आ आ आ पिया मोरे आ ने पिया मोरे आ न the they सा व ल व मोरे हाँ, वो तरीका आपको गुरु के सानिध्य में बैठ के बार बार वो राग करके एग्जाम नहीं देते हुए उसके ऊपर फोकस करके, ये मारवा क्या बोल रहा है, मारवा कौन सा दुख व्यक्त कर रहा है, अकेलापन है लेकिन किस टाइप का है, विरक्ति है, विरह है, रोना है, कुछ हो गया है, डिस्टर्ब हो गया है, मर गया है कोई, ये सब चीजों के अंदर कौन सा दुख मारवा व्यक्त कर रहा है, ये चीज आपके पीछे पास्ट में घटे हुए इंसिडेंट से को रिलेट करो, उसके बाद में मारवा गा के देखो तो मारवा असर करेगा। ये नहीं शास्त्र नहीं गाना है, कला गाना है। खाना गाना, शास्त्र को खाना है, कला को गाना है। और इससे भी ऊपर बोलता हूं, गाने में जीना है। आप सब अच्छे हो, सब करने वाले हो, स्वामी जी आपकी तरफ मेहरबान है, आपको और मेहरबानी करे, आप अपने लाइफ में जो भी चीज सोचे हो उस मुकाम तक पहुंचे, ऐसे मैं दुआ करता हूं, सभी के लिए करता हूं और आपको आशीर्वाद महाराज का प्रदान करता हूं। महाराज को रिक्वेस्ट करता हूं, महाराज को प्रार्थना करता हूं कि आपको आपकी तमन्ना जरूर पूरी करे। जय गुरुदेव, नमस्कार।